हेलो बच्चों, जैसा कि आपको पता है अब हमारे नीट की परीक्षा में केवल 15 दिन शेष रह गए हैं। अब ये जो 15 दिन हैं इनमें ऐसा हम क्या करें कि हम हमारे पूरे सिलेबस को बहुत अच्छी तरीके से रिवाइज कर सके। जैसे कि आप यहां देख रहे हैं, हम बात कर रहे हैं आपके रिवीजन की। तो ऐसा रिवीजन कैसे हो? आप कई चीजों को पढ़ते हैं, आप उनको याद रखने की कोशिश करते हैं, परंतु वो आपको याद नहीं रह पाती है। तो आपको करना क्या है, आपको हर एक चीज को लिख लिख कर याद करना है। मैं ये नहीं कहता कि आपको सब चीज लिखनी है, लेकिन आपको चलते फिरते घूमते हुए आपको ये चीजें याद रखने के लिए इनको पढ़ना जरूरी है। पढ़ने के लिए इनको आपको लिख लिख कर ही याद करना पड़ेगा, ठीक है। तो देखिए 15 दिन जो बचे हैं इसके अंदर सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि आप आज से ही इस पर कार्य करना शुरू करें। यानी कि जो हमारी मेन जो एनसीईआरटी है, एनसीईआरटी को ध्यान में रखते हुए आप सभी सब जो सब्जेक्ट की हम बात करें, चाहे वो आपकी बायोलॉजी हो, चाहे वो आपकी फिजिक्स हो या वो आपकी केमिस्ट्री हो, इन सभी की आपको एनसीईआरटी की लाइन टू लाइन यहां पर आपको पूरी तरह से तैयार करनी है। और देखिए सबसे अच्छी बात, आपको रिवीजन करने के लिए एक छोटा सा टाइम टेबल बनाना है, एक छोटा सा चेंजेस करना है। क्या आपको रोज अपने टाइम में से 2 घंटे निकालकर जो प्रीवियस ईयर के पेपर्स हैं उनको टाइम देना है। आप पिछले 10 साल के जो पेपर हैं उनको 10 दिन का टाइम बनाकर, टाइमलाइन बनाकर आप उनको सॉल्व कीजिए। बिल्कुल 2 घंटा आप अडिग होकर बैठ जाइए कि मुझे ये करना है। और साथ साथ में जब आप वो प्रश्न हल करेंगे पूरे साल का एक पूरा सिलेबस का पेपर, तो आपको उसमें पता लगेगा कि आपने कितने प्रश्न जो हैं वो सही करे हैं, और जो प्रश्न आप सही नहीं कर पाए तो उसका आपको एनालाइज करना है, उसको आपको नोट डाउन करना है अपनी कॉपी में कि आप किस टॉपिक से उसको नहीं कवर अप कर पाए हैं, तो उसी पर आपको अपना मेन फोकस रखना है ताकि आप उसको कवर अप कर पाए जहां से आप अपने प्रश्नों को हल नहीं कर पाए थे। जब आप 10 साल के प्रीवियस क्वेश्चनों को आप सॉल्व कर लेंगे, उन प्रश्नों को हल कर लेंगे, तो आपको अपने आप एक फिल्टर आप लगा लेंगे और समझ जाएंगे कि आपका जो बेस है वो कहां पर कमजोर हो रहा है, कहां पर है जो कौन सा टॉपिक, कौन सा ऐसा अध्याय, ऐसा कौन सा चैप्टर है जहां पर आप लेक कर रहे हैं, तो वहीं पर आप उसको जाके तैयार करेंगे और फिर से जब अपनी तैयारी को करेंगे, एक पेपर को देने के बाद, दूसरे को देने के बाद, तीसरे को देने के बाद, तो आप संपूर्ण सिलेबस को भी कवर अप कर लेंगे और साथ ही साथ अपने एग्जाम के लिए आप खुद को प्रिपेयर भी कर लेंगे। कौन से? मेंटली भी और फिजिकली भी। तो मेंटली प्रिपरेशन के बारे में मैंने आपको बता दिया। फिजिकली फिट रहने के लिए क्या करना है, देखिए आपको रोज 12 घंटे से ज्यादा नहीं पढ़ना है, याद रखिएगा, क्योंकि 8 घंटे की नींद है बहुत जरूरी। नींद लेंगे पूरी तो आपका दिमाग फ्रेश रहेगा, जब दिमाग फ्रेश रहेगा तो आप अच्छी एफिकेसी से काम कर पाएंगे। यानी कि जो 12 घंटे की पढ़ाई है उस 12 घंटे की पढ़ाई को आप 16 घंटे की पढ़ाई में कन्वर्ट कर सकते हैं, बदल सकते हैं। क्यों? क्योंकि नींद पूरी जरूरी है। अपने आप को बिल्कुल डिहाइड्रेट नहीं होने देना है, समय समय पर पानी पीना है, और जैसे ही आप घंटा डेढ़ घंटा पढ़ते हैं तो अपनी आंखों को रिलैक्स देने के लिए आप थोड़ा सा बाहर का जो एनवायरमेंट है, बाहर का जो वातावरण है, चिड़ियों की चहचहाहट है, ग्रीनरी है, ये सब आप देख सकते हैं, तो आपकी आंखों को सुकून मिलेगा। और फिर से जुड़ जाइए आप अपनी टेबल कुर्सी पर और लग जाइए अपनी नीट की परीक्षा की तैयारी पर। तो ये कुछ महत्वपूर्ण बिंदु थे जिनको आपको याद रखना है। पहला मैं एक बार वापस से आपको बता देता हूं कि आपको लिख लिख कर याद करना है और पूरी एक अपने पूरे सब्जेक्ट की आपको एक समरी तैयार करनी है, जो आपको अंतिम समय में जो आपके 10 और 11 सितंबर रहेगी उस समय आपको उसे रिवाइज करना है। इसके अलावा और कुछ नहीं करना है। प्रश्नों को लगातार हल करना है। पिछले 10 साल के जो प्रश्न हैं, पेपर हैं, उनको आपको टाइम देते हुए बिल्कुल ईमानदारी से 2 से 2.5 घंटे का टाइम रोज दीजिए। आप कोई भी एक शेड्यूल फिक्स कर लीजिए, आप सुबह 10 से 12 का कर सकते हैं, 2 से 4 का कर सकते हैं, लेकिन शेड्यूल फिक्स करना है और 10 साल के हर एक पेपर को उठा के आपको सॉल्व करना है। और उसमें जहां जहां आप लैक कर रहे हैं, जहां आपको प्रश्न को उत्तर नहीं दे पा रहे हैं, तो उसको आपको लिखना है और उसी टॉपिक को उसी सब्जेक्ट में आपको तैयार करना है। तो यह महत्वपूर्ण कार्य है। आने वाले 15 दिनों में आप इस तरह की तैयारी करते हैं तो निश्चित ही आप अपने लक्ष्य को प्राप्त कर पाएंगे। देखिए, मैं एक बात फिर से कहता हूं, जो विजेता होता है ना, वो अपने लक्ष्य के पीछे भागता है, ठीक है, वो निडर होता है, वो बिल्कुल नहीं डरता है, वो अपनी कमियों को पकड़ता है, उनको हल करता है और उनसे सीखता है। तो हमें क्या बनना है? विजय बनना है, हमारी डगर प्राप्त करनी है, हमारा लक्ष्य प्राप्त करना है। और हमारा लक्ष्य क्या है? हमारा लक्ष्य है हमारे NEET 2021 का एग्जाम और उसमें प्राप्त होने वाली हमारी मेडिकल की सीट। तो चलिए छात्रों, इसी के साथ मैं अजय सिंह आपसे आपके बेहतर भविष्य के लिए कामना करता हूं और मेरी तरफ से बहुत बहुत शुभकामनाएं आपको आपके आगामी एग्जाम के लिए। सो जुड़े रहिए, बने रहिए हमारे साथ हमारे ईटूस इंडिया पर। धन्यवाद।